वागी ब्लॉग में मैं बहुत ही एक खास चीज को कवर करने वाला हूँ जो पिर अनिस्पेक्टेड है उसके लिए मैं कॉलेज के जश्ट बाद ही आ गया है यहां पर खाना भी नहीं खाया आप लोग का फर्फ बनत है इस ब्लॉग को शेर करिये जादा से जादा से शेर करिये वाई क्योंकि एक वेस्ट एक पापुलर जो लिस्ट में इसको आ जाना चाहिए क्योंकि अगर मैं एक रूम में बैटके तिर्फ बल्या का नाम लेकर रिल्स बना दू तो बहुत सेर हो ज चली जल्दी को ब्लोग को सुरू करते हैं बहुत तेज दूबे भाई बचना है तो जैसे कि मैं आप लोगों सका था कि मैं बलिया के स्टेशन के अंदर नहीं जाओंगा कुछ बहुत ही बड़ा अपडेट अकर आएगा तभी अंदर का सूट करूँगा और बाहर कुछ ए सब स्पेस बन रहा है इतना ज्यादा और यह जो एरिया है इसको दखिए छोटा किया गया है बीच में लाली फॉंटेन के लिए वाटर निकालने के लिए कप सीन बना गया है मैंने सब कुछ आपको दिखाया था डीटेल में बट कुछ ऐसा जो कि मैंने भी निशोचता कि यह भी बतलव आएगा तो चलिए उसको ही कवर करते हैं जल्दी जल्दी और मैं बाहर की चीजों को कवर करूंगा इसी ब्लोग में सब्सक्राइब देख सकते एक बहुत ही खतरनाक क्रेंट खड़ी है खतरनाक में इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यह बहुत ही एक हैवी काम क है इसका नाम मुझे नहीं पता कि यहां पर चाइनिज में लिखा हुआ है देख सकते हैं बढ़ा यहां पर 4500 kg लिखा है तो यह 45 टन आयप्रोक्स वगा शाड़े 410 की है यह तो यह जो क्रेंट है यह किस लिए है मैं वह भी दिखाने वाला हूं उससे पहले एक और इतनी बड़ी वह यहां से इस ट्रेंट को हटाने के लिए लगी हुई है आप लोग बचपन से जब से हो समाल है आई थिंक आप लोग इस ट्रेंट को बलिया कर फ्रंट गेट की सुब बढ़ाते हुए देखे होंगे इतना प्यारा सा ट्रेंट जिसका नंबर है सिर्फ छो इस चैनल पर जरूर आते रहेंगे तो आप जब से इधर काम चल रहा था एक नया इंट्रेंस खोला गया तो जो कि अभी भी चल रहा है देख सकते हैं और मैं आपको वहां लेग चलता हूँ जहां पर यह ट्रेंड रिप्लेस्मेंट होके जाने वाली है यह देख सकते हैं अब इसका काम जल्दी समापत हो जाएगा यहां से और वो न्यू एक इंट्रेंस में आपको पिछले ब्लोग में दिखा है तो अगर आप लोग नहीं देखे जाको दिखिए जरूर मैं उसको आप देख सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं चलिए मैं आपको जल्दी से वह सब्सक्राइब करिएगा विडियो को शेयर करना तो बिल्कुन मत भूलिएगा और उधर जाने से पहले इधर चलते हैं और पिछले ब्लोग मैंने इसको कवर किया था आप लोग बहुत कम लोग देखें उस ब्लोग को मैं उसको डिलीट करने की सोच रहा हूं बहुत कम तो गाइस इससे पहले वाले ब्लोग में यह एरिया जरूर आपको दिखाया था अगर देखेंगे तो पता ही होगा यह दोनों पार्किंग एक इधर है और एक इधर है बट कुछ चीजा मैं ने मिस्किया था पार्किंग शार्ज निग बताया था ब्लोग से और हाद तक हम लोग पहुंच चुके हैं तो जली जली से पहुंचते हैं वाई जो कि यहां पर काफी प्यारा लग रहा है और उपर एक सिर्फ लाइट फ्लैग नहीं है और इधर ही वह ट्रेन उठके आने वाली है जो फ्रेंट पर आपको मैं दिखा रहा था तो चली जली सब को एरिये दिखाते हैं यह आगे का सब सब हो रहा है वह बॉर्णरी विलग चुकी है कि यह गेट है तो इधर भी सब अच्छा से सदा दिया जाएगा अच्छा से भीव मिल जाए आगे का भी और यह देखिए मैं आपको दिखा रहा है जहां पर ट्रेंड को पार्क करने कि जब यह काम हो जागा तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा चली थोड़ा करीब से दिखाते हैं काफी दर कच्छरा है तो इसके लिए मैं दूर्श दिखा रहा था चली आप लोग के लिए इतना तो कर सकते हैं आप लोग का फर्स बनता है कि वीडियो को जरूर सेर करिएगा अब देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो गाइस यह देख सकते हैं यह है वह एरिया जो फ्रंट पे रखी होई जो आपकी ट्रेन का इंजन है उसको यहां पे लिया का पार्क किया जाएगा और पहले से ही यहां पे सब कुछ कर दिया गया सेट और दर दे देखे एक भाई मिल है जो कि मुझे एक नया अपडेट दिया जो मुझे भी नहीं पता था था समझा कर बता है अब बता जी अपने तरीका से हाँ बहुत ही बड़ी है यह जो गाइस भाई तो बोल पाते हैं नहीं सैसे बट मुझे अपनी सारों में बहुत ही प्यार से अधर सकते हैं या देखिए भाई बहुत ही अच्छा से मुझे समझाया हैं यहां से उतर जाएगे और इधर के लोग इधर चली जाएंगे और इधर से जो भी आएंगे अधर चली जाएंगे तो काफी हमने इस ट्रेशन पर देखा है बाहर से भी एक सेड़ी एमर्जन्सी ब तो चलिए अब जो आगे अपडेट मिलने वाला है वो एक रोड से कि क्या यहां पे डेवलप हुआ है चलिए आपको दिखाते हैं सुगाइज मैंने जो आपको बता रहा था कि बलिया के लावा भी कुछ नए अपडेट दिखाने वाला हूं तो यह आप देख सकते हैं कि यह रोड की किनारे नाली बन रहा है और यह जो एक स्टेयर यहां इसको भी पीछ कर दे जाएगा सारा चोड़ा हो जाएगा और यह ज देख सकते हैं इधा पड़ागा कचला और कुछ एरियों में काम हो चुका है चली आपको लिए चलता हूं वहां जल्दी से बिना किसी देरी के मैं हुँ अभी बहरी में और आप जरूर यहां पे शॉपिंग किया होगे सिटी काट में इधर की जितने भी एरिया से रोड है साड़े कि सारी चोड़े हो गया है बहुत पहले ही तोड़ दिया गया था आजपास की घरों को और उसके लिए यहां पर देखी एक फुल बनाया जा रहा है बहुत ब्रीज बनेगा अल्ड़ी यहां पहले से एक ब्रीज था बट कमजोर होनी कोगा सो तूट गया था और य आपको आगे दिखाता हूं कि रोड जो है वो कैसे चोड़ा हुआ है कितना चोड़ा हुआ है क्योंकि इसी के लिए बन रहा है रहा है और आप लोग पहली बार आए तो जरू सब्सक्राइब करिए कर जाएगा वीडियो को जरू सेर करिएगा ठीक है आपको बलिया सेकर है तो जरूर आपको फर्ज बनता है वाई सेर करना चलिये फिर चलते आपको दिखाते हैं बहरी का रोड कहा तक चोड़ा हुआ है उसको दिखाते हैं जैसे कि मैंने आप लोग से कह रहा था कि बहरी में घड़ों को तोड़ करके वहां पे रोड बनाया जा रहा है उसको देखें और इसको बस दिखा दिए यार सेर करें बीड़ों को ठीक है जल्द से शेर करिए और चलिए आपको दिखाते हैं डीटेल में सुगाइस अदेख लिए यह जितना आप एरिया देख रहा है यह एक्स्ट्रा रोड बनाया गया है चोड़ा करने के लिए उसको बाद इतना ही चोड़ा आपको बहुत आगे तक गया है मालदेपूर से भी आगे तक पतंड रहा है और वो आप नमूना आप देख सकते हैं जए घरों को तोड़ा गया है कैसे और यह तोड़ने के बाद हो सकता है और पैसा वागिर दिया गया हो मुझे पता नहीं है बट शीन जो एक्सार चलती है और मैं उसके वाइस थोड़ा आपको आगे तक फूर करा देता हूं और नया ब्लोग में लाओंगा जिसको जिसमें और भी डीटेल में आपको दिखाने वाला चीजों को बहुत ही अच्छा ची दिखाऊंगा तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना ठीक है तो चलिए फिर इस ब्लोग में इतना ही अब मुझे यहां से इंट्री लेकर जाना होगा अपने घर पर मेरा भी घर यहीं पर है अब अलिया में रहता हूं मिलना हो तो इंस्ट्राम आइडी में सेर कर देता हूं उस पर कॉंट्रिक कर लिजिएगा और नियू ब्लो अब जाते हैं धियान देते इस चीज का देखिए मस्जिद के जब सबास ही सब गया है चलिए फिर इस ब्लोग में इतना ही अब आइग अब आइग ब्लोगा